नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो रिपोर्ट में। और 2022 से 25 सेशन के जितने भी छात्र एवं छात्राएं हैं जो सभी पूछ रहे हैं कि हमारा admit card कब जारी किया जाएगा, साथ ही साथ पीजी के जितने भी छात्र एवं छात्राएं हैं जो कि पूछ रहे हैं कि हमारा एडमिशन प्रोसेस कब से स्टार्ट होगा। जो छात्राएं हैं वो खास करके ध्यान देंगे क्योंकि आपके लिए रिपोर्ट छपा है जो पीजी में एडमिशन लेना चाह रही है। सबसे पहले तो हम बात करेंगे स्नातक को लेकर के, तो यहाँ पर जैसा कि आज का रिपोर्ट आप सभी देख रहे हैं, स्नातक प्रथम वर्ष की परीक्षा सैंतालीस केंद्रों पर होगी और इस बार सबसे अधिक जो है परीक्षा केंद्र बनाए गए। कारण ये है कि सर्वाधिक छात्र एवं छात्राएं होने के कारण जो है सैंतालीस केंद्र जो है गठित किए गए। कल से मिलेगा admit card. मुजफ्फरपुर, वैशाली, सीतामढ़ी, मोतिहारी, बेतिया व बक्सर में भी जो है बनाए गए हैं परीक्षा केंद्र। तो आप सभी के परीक्षा केंद्र इन शहरों में है और आप सभी का जो है प्रवेश पत्र यानी कि आपका admit card जो है वो आप सभी को कल आपके कॉलेज में मिलना शुरू हो जाएगा। हालांकि कल नहीं, कल शनिवार है, तो आपको यूजुअली होता क्या है कि जब भी यूनिवर्सिटी admit card कॉलेज को भेजती है तो कॉलेज जो है एक दिन का समय लेती है। बहुत सारे कॉलेज में कल जो है दो बजे से admit card वितरण का कार्य जो है शुरू होगा। आप सभी को अपना जो है रजिस्ट्रेशन स्लिप अपने साथ लेकर के जाना है, एडमिशन चालान अपने साथ लेकर के जाना है, जिसके माध्यम से जो है आप लोगों का आपका admit card जो है दिया जाएगा। हालांकि मैं तो यही कहूँगा कि आप अपने जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो सभी डॉक्यूमेंट्स लेकर के जाएँ, क्योंकि आपके जो कॉलेज है वो कोई भी डॉक्यूमेंट डिमांड कर सकती है, ऐसा जो है देखा गया है ज़्यादातर समय। तो जैसा कि आज का रिपोर्ट है बी आर ए बिहार विश्वविद्यालय की ओर से जो अट्ठाईस जून से जो स्नातक सत्र दो हज़ार बाईस से पच्चीस के जो है प्रथम वर्ष की जो परीक्षा शुरू होगी, इसमें जो है शामिल होने वाले विद्यार्थी चौबीस जून से जो है संबंधित कॉलेज में अपना admit card जो है प्राप्त कर सकते हैं। और आप सभी अपनी परीक्षा की तैयारी जो है कर सकते हैं अपने सब्जेक्ट के Question Bank से। संस्कृत, उर्दू के जो भी छात्र छात्राएं होंगे या ए I H N C के जो भी छात्र छात्राएं होंगे उनका जो है Question Bank नहीं मिलेगा। पिछले बीते पाँच सालों का जो है आपको कॉमर्स का, साइंस का, आर्ट्स का जो है Question Bank मिल जाएगा, जो कि आपके सीनियर बैच के स्टूडेंट से जो क्वेश्चंस पूछे गए थे यूनिवर्सिटी की तरफ से, उसी से क्वेश्चन आप लोग के जो आगे पीछे करके पूछे जाते हैं। Question Bank को आप अपने सब्जेक्ट के ज़रूर से ज़रूर परचेस करिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है कैसे परचेस करना है और आपका Question Bank जो है लगा हुआ है और कुछ Guess पेपर भी लगे हुए हैं, एम आई एल हिंदी के भी Guess पेपर लगे हुए हैं। साथ ही कमेंट बॉक्स में भी लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाकर के आप क्लिक करके ClickToday के वेबसाइट पे जाकर के ऐड टू कार्ट करके व्यू टू कार्ट करके जो आप अपना डिटेल्स भरते हुए जो है प्रोसीड टू पे करेंगे और जो पेमेंट बनेगा वो पेमेंट करेंगे। पेमेंट करने के बाद आपके ईमेल आईडी पे पीडीएफ फॉर्मेट में जो है आपका Question Bank पहुंच जाएगा, उसे डाउनलोड करके आप अपने मोबाइल में ही पढ़ सकते हैं। और उस क्वेश्चन का आपको आंसर निकालने के लिए गूगल का मदद लेना पड़ सकता है। हालांकि ये क्वेश्चन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए आपके एग्जाम के मद्देनज़र रखते हुए। तो आप सभी जो अपना अपना Question Bank अभी के अभी परचेस करिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक से, साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में लिंक पिन है, वहाँ से जाके परचेस करिए और अपनी जो है पढ़ाई जारी रखिए। आगे जो हम हमेशा हेल्प करते रहेंगे, इसलिए ClickToday चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करके रखिए। विश्वविद्यालय ने कॉलेज को जो है विद्यार्थियों का जो फॉर्म एडिट करने का एक और जो है मौका दिया है, यानी कि जो आप सभी के कुछ भी फॉर्म में जो आपका प्रोविजनल फॉर्म मिला होगा फॉर्म भरने के लिए, परीक्षा फॉर्म भरने के लिए, उसमें अगर कोई भी त्रुटि था उसका सुधार करने के लिए कॉलेज को आज भर का मौका दिया गया है और आज ही रात जो है आप सभी के कॉलेज के ईमेल पे आपका जो admit card है वो भेज दिया जाएगा। admit card भेज दिए जाने के बाद जो है आपकी कॉलेज admit card को डाउनलोड करेगी, प्रिंसिपल का सिग्नेचर एंड कॉलेज का स्टैंप एंड मुहर लग करके आप सभी को जो है दिया जाएगा। तो कल से आप सभी अपना admit card ले सकते हैं। हालांकि बहुत सारे कॉलेज में कल से जो है दो बजे के बाद से admit card मिलेगा, जैसे कि R D S college, L N T college, L S college, ये सारे जो कॉलेज हैं या फिर आपके नज़दीकी कोई से भी कॉलेज होंगे जिसमें कि आपका नामांकन है, वहाँ पे आप जा कर के पता कर सकते हैं। पाँच जिलों में जो है एक लाख तेरह हज़ार से अधिक जो है विद्यार्थी होंगे स्नातक प्रथम वर्ष की जो है परीक्षा में शामिल। और कॉलेज को जो है फॉर्म अपडेट करने का एक लास्ट मौका है। शाम तक जो है विश्वविद्यालय के पोर्टल पर जो है अब फॉर्म अपडेट किया जा सकता है। आठ जुलाई तक जो है आप सभी का मुख्य परीक्षा यानी कि ऑनर्स का परीक्षा, उन्नीस तक जो है सब्सिडी की परीक्षा आप सभी की जो है चलेगी। अब अगर हम यहाँ पे बात कर लेते हैं पीजी की जितनी भी छात्राएं हैं, तो जैसा कि अखबार में आज रिपोर्ट छपा है, हालांकि अखबार में सिर्फ आज ही रिपोर्ट नहीं, इससे पहले भी कई बार रिपोर्ट्स जो है छप चुकी हैं। छात्राएं एस सी एस टी विद्यार्थियों जो शुल्क नहीं लेना है। बी आर ए बिहार विश्वविद्यालय ने जो है सभी पीजी विभाग और कॉलेज में जो है पीजी में नामांकन के लिए जो सभी कोटि की छात्राओं और एस सी एस टी के जो विद्यार्थी से जो फीस नहीं लेने के जो है निर्णय लिया है। कुल सचिव प्रोफेसर संजय कुमार जी ने जो इसका आदेश जो है कल जारी किया है। लेकिन जो विभाग से हैं वो यही कह रहे हैं कि हमें जो है सरकार से कोई भी अभी तक अनुदान नहीं मिल पाया है या कोई भी राशि प्राप्त नहीं हुई है, और ये अगर फीस नहीं लेते हैं तो जो आपका कॉलेज का संचालन है और जो आपका पाठ्यक्रम का संचालन है वो सही से नहीं हो पाएगा। इससे पहले भी कई बार ये रिपोर्ट जो कि छप चुकी है, पीछे वाले सेशन 2018 से 21 में भी ये जो है छपा था और 2017 से 20 में भी ये छपा था जब पीजी का नामांकन हो रहा था कि पीजी में एडमिशन के लिए कोई शुल्क नहीं लगेगा, नहीं लिया जाएगा छात्राओं से और एस सी एस टी की छात्राओं से और विद्यार्थियों से। हालांकि तब भी जो है फीस चार्ज किए गए थे क्योंकि सरकार की तरफ से कोई भी अनुदान नहीं मिलने की वजह से जो है आपसे फीस लिए जा रहे हैं। हालांकि हाई कोर्ट के डिसीजन के बाद ये कहा गया था कि जब सरकार से जो है डिपार्टमेंट्स को, कॉलेजेस को जब पैसे मिल जाएंगे तो आपका जो फीस है वो रिफंड कर दिया जाएगा। हालांकि ऐसा हो ना सका और अभी भी वही सिलसिलेवार तरीका जो है जारी है। अब देखना ये रहेगा कि आप सभी का एडमिशन किस प्रकार से होता है, आप सभी अपने विभाग में जाकर एडमिशन करा ले। तो आज के वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए हम चलते हैं। धन्यवाद। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।